अस्सलाम वालेकुम वेलकम है आप सभी का इस नई वीडियो में। तो जिस तरह आप सभी को पता है कि JKBOPEE Bsc nursing BSc paramedical और बीएससी टेक्नोलॉजी कोर्सेज के फॉर्म लग रहे हैं। तीन मई उसकी लास्ट डेट रहने वाली है। तीन मई से पहले पहले आपको अपना फॉर्म सबमिट करना पड़ेगा। अगर आपने अभी तक सबमिट नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में WhatsApp नंबर मिल जाएगा, उस पर कंटेक्ट कीजिए, अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह फॉरवर्ड कीजिए तो आपका फॉर्म फिलअप करवा दिया जाएगा और आपको कहीं पर इधर उधर जाने की जरूरत भी यहाँ पर नहीं है। ऑनलाइन आपको डॉक्यूमेंट्स वगैरह भेजने पड़ेंगे, प्रिंट आउट आपको WhatsApp पर ही वहाँ पर आपको फॉरवर्ड कर देंगे हम। तो इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले उन सभी कैंडिडेट्स के लिए जिन्होंने फॉर्म भरा है या जिन्होंने नहीं भरा है। तो वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना। चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर देना, लिंक उसके आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं क्या कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है आप स्टूडेंट्स के लिए। देखिए, जब आप अपना फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, पहले पेज में आप अपनी रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, दूसरे पेज में जो है आपको फ़ी पे करनी पड़ती है और फाइनल पेज जो आपका होता है उसमें आपको अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ते हैं। डॉक्यूमेंट्स में आपको पता है एक डोमिसाइल सर्टिफिकेट होती है, एक आपको टेंथ की डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट होती है, एक ट्वेल्थ की मार्कशीट होती है, एक यहाँ पे आपको रिजर्वेड कैटेगरी अगर आपके, आपके पास कोई है वो होती है, और जो लास्ट नंबर पे आपका जो है वो पीडब्ल्यूडी अगर फिजिकली वीक कैंडिडेट है कोई उसको यहाँ पे लगने वाली है, वो अगर आपके पास है वो लगा लीजिए। और जो लेटरल एंट्री वाले कैंडिडेट्स हैं उनको डिप्लोमा सर्टिफिकेट वहाँ पे डालनी पड़ती है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो आपका एक तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट होनी चाहिए, एक आपके पास कैटेगरी ये टेंथ की डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए और तीसरे नंबर पर आपको ट्वेल्थ की मार्कशीट होनी चाहिए। आपको कंपलसरी ये आपको डालनी ही डालनी है। अगर आपका रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ तो ट्वेल्थ की मार्कशीट को भी यहाँ पे आप स्किप कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने अभी जो है सौ, सौ, मतलब सॉफ्ट जोन एरियाज़ में एग्जाम दिया है या हार्ड जोन एरियाज़ में दे रहे हैं एग्जाम, तो वो सारे कैंडिडेट्स अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, कोई इशू उनको यहाँ पे नहीं है। लेकिन जब आप वो फॉर्म करोगे फिलअप तो रजिस्ट्रेशन के टाइम आपको एजुकेशनल डिटेल्स में जो आपको ट्वेल्थ का स्टेटस बता रहा है वहाँ पे आपको अपीयर्ड एंड पासड दिखा रहा है, तो आपको अपीयर्ड वाले ऑप्शन पर टेप करना है। उसके बाद आपको मार्क्स वगैरह डालने की जरूरत नहीं है, वो आपका ईजिली वहाँ पर हट जाएगा, वो ऑप्शन आपको वहाँ पर नहीं रहेगा। उसके बाद जब आप लास्ट लास्ट वाले साइड लास्ट वाले पेज पर चलोगे, डॉक्यूमेंट्स वाले पेज पर, उधर आपको फिर ट्वेल्थ की मार्कशीट भी डालने की जरूरत आपको नहीं है। उसके बाद आपको क्या होगा, आगे चल के जब आपकी जो है वो मतलब डेफिशिएंसीज लिस्ट जारी कर देगी JKBOPEE, जब तक आपका रिजल्ट डिक्लेयर आ जाएगा तो डेफिशिएंसीज लिस्ट आ जाएगी, उसमें आपका नाम होगा, आपको फिर अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ेंगे। ऑनलाइन ही होगा, कोई इशू नहीं है, ये मैं समझा दूंगा आपको उस टाइम किस तरह से आपको कर लेना है। उसके साथ साथ जो है सबसे इंपॉर्टेंट जिस पे मुझे यहाँ पे बात करनी है वो ये है कि जो कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं इसमें आपको पता है कि जो हमारी आरबीआई या बाकी कुछ कैटेगरीज हैं इनका टाइम होता है पाँच साल, ठीक, पाँच साल तक आपको कैटेगरी सर्टिफिकेट अपनी जो है रिन्यू करवानी होती है। एस सी एस टी तो वैसे रिन्यू होती नहीं है, लेकिन आरबीआई जो होती है वो पाँच साल के बाद आपको दोबारा से बनानी पड़ती है, तो पाँच साल तक उसका टाइम होता है, उसके बाद वो एक्सपायर हो जाती है। अब देखिए कई सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनकी आरबीआई जो है एक्सपायर हो चुकी है, लेकिन जब वो फॉर्म फिलअप करेंगे तो उनको क्या कुछ करना है आपके, या कई सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में फॉल करते हैं, जैसे एससी में कोई कैंडिडेट है, एसटी में कोई कैंडिडेट है, ईडब्ल्यूएस में है, आरबीए में है, पीडब्ल्यूडी में है, या सीडीपी कैटेगरी है, या जेकेपीएम है, बहुत सारी कैटेगरीज है, इनमें कोई कैंडिडेट फॉल करता है, इनका कैटेगरी से कोई बिलोंग करता है, लेकिन करंटली उसके पास कोई भी कैटेगरी सर्टिफिकेट अवेलेबल नहीं है, ठीक, मतलब अभी उसके कैटेगरी सर्टिफिकेट अवेलेबल नहीं है, लेकिन वो कैटेगरी में फॉल करता है और उसने तहसील में अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह डाले हैं, बना रहा है, दो दिन लगेंगे, चार दिन लगेंगे, दस दिन लगेंगे, पंद्रह दिन लगेंगे, लेकिन यहाँ पे आपको फॉर्म भी अपना सबमिट करना, तो उसके लिए आपको क्या करना है वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। देखिए पहले आप देख लीजिए, अगर आपको दो या तीन दिन या चार दिन का टाइम लग रहा है अपनी कैटेगरी को बनाने के लिए, तो अभी आप अपना फॉर्म फिलअप नहीं करना, आप बना लो दो चार पाँच दिनों में, अभी टाइम है आपके पास कुछ दिन, तो आप इनमें बना लो अपनी कैटेगरी और अपलोड कर दो उसको। हाँ, अगर आपको लग रहा है कि हाँ मुझे पंद्रह दिन लगेंगे, बीस दिन लगेंगे या तब तक रजिस्ट्रेशन खत्म हो जाएगी, तो उस कंडीशन में आप क्या करेंगे वो मैं आपको समझा रहा हूँ। देखिए आप कैटेगरी अपनी सेलेक्ट कीजिए, जो भी आपकी कैटेगरी है। लास्ट वाले पेज जो आपका होगा जहाँ पर डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने होंगे, उसमें आप ए, मतलब या तो एक एफिडेविट बनवा लीजिए, या जहां से आप कैटेगरी अपनी बनवा रहे हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आपको आरबी है वो आप तहसील ऑफिस से बनवा रहे हैं, ठीक, तो वहां पे आप अंडरटेकिंग एक बनवा के लाइए। अंडरटेकिंग एक पेज पे वो आपको बना देंगे। अंडरटेकिंग में क्या, सॉरी अंडरटेकिंग नहीं, अंडर प्रोसेस सर्टिफिकेट होती है, अंडरटेकिंग नहीं होती है, अंडर प्रोसेस सर्टिफिकेट होती है, वो आपको वहां पे बना के देंगे। उसमें मेंशनेड होता है कि हाँ ये कैंडिडेट, इसका ये नाम है, इसकी कैटेगरी सर्टिफिकेट जो है वो अंडर प्रोसेस है और इतने दिनों में वो यहाँ पे रेडी कर दी जाएगी, ठीक, ऐसे बना के आप उसको अपलोड कर सकते हैं। नहीं, नहीं तो आप एफिडेविट एक बना लीजिए, उसमें आप मेंशन कीजिए कि मेरी जो कैटेगरी सर्टिफिकेट है वो अंडर प्रोसेस है, वो उसको दस या पंद्रह या बीस दिन अभी लग जाएंगे, तो फिलहाल मैं अपनी कैटेगरी यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ, लेकिन जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट मेरी होगी वो मैं काउंसलिंग के टाइम सबमिट करूंगा, ठीक, काउंसलिंग के टाइम मैं अपनी ओरिजिनल सर्टिफिकेट लाऊंगा। फिलहाल अभी मैं उसको अपलोड नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मुझे अभी पंद्रह या बीस दिन या एक महीना कैटेगरी सर्टिफिकेट को बनाने में लगेंगे। तो आप ये इस तरह की एक एफिडेविट बना के उसको चढ़ा दीजिए, तो कोई इशू आपका नहीं होगा। आप कैटेगरी अपनी सेलेक्ट कीजिए, जब आपका फिर काउंसलिंग होगा, एग्जाम भी आप दे दीजिए, कोई इशू नहीं है। जब आपकी काउंसलिंग होगी उस टाइम आप फिर ओरिजिनल वहाँ पे जो सर्टिफिकेट होगी उसको वहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। नहीं तो अगर उतना वेट करना नहीं है आपको, डेफिशिएंसीज की लिस्ट आ जाएगी, उसमें आपका नाम होगा, उसके बाद आपको ऑप्शन दिया जाएगा, आप उसको भी अपलोड कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। नहीं तो अगर रजिस्ट्रेशन की डेट्स एक्सटेंड हो गई तब तक फिर आप जो है ईजिली उसको कुछ डेज में अपलोड कर सकते हैं। आपको वहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का ऑप्शन है, जब तक रजिस्ट्रेशन चल रही है तब तक आप अपना कोई भी डॉक्यूमेंट जो है वो अपलोड कर सकते हैं जो आपका पेंडिंग रह गया है। तो इस तरह से आप अपनी प्रोसेस को जो है यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ कई सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनका मतलब कैटेगरी एक्सपायर हुई है, तो उनको जो एक्सपायर वाली कैटेगरी तो आपको नहीं चलेगी, वो रिजेक्ट हो जाएगी। तो इसलिए आप अंडर प्रोसेसिंग वाला इस तरह जो मैंने आपको बोला या एफिडेविट बना के लाइए, उसको अपलोड कीजिए, वहाँ पे आपको कोई भी इशू नहीं होगा, आपका वो जो है वो फॉर्म एक्सेप्ट कर दिया जाएगा और आपको कैटेगरी की रिजर्वेशन भी बराबर मिल जाएगी। लेकिन आपको ये बनाना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि आप कैटेगरी वहाँ से सिलेक्ट कर लोगे, लास्ट पे आप डालोगे ही नहीं कुछ, तो फिर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। एफिडेविट आप बना लीजिए, शॉर्ट मेथड में आपका एफिडेविट बन जाएगा, जो है उसको सौ या डेढ़ सौ रुपये में बन जाता है आपको कोर्ट से एफिडेविट एक, उसमें सारी डिटेल्स आपको मेंशन करनी पड़ेगी। उसके साथ साथ अगर आपकी मतलब आप फॉर्म फिलअप करते समय कोई कैटेगरी सिलेक्ट कर रहे हैं लेकिन आपके पास वो रिजर्वेड कैटेगरी है नहीं, तो उसके बाद आपका क्या होगा, आपका फॉर्म जो होगा वो JKBOPEE रिजेक्ट कर, रिजेक्ट तो नहीं कर देगी आपका फॉर्म कैटेगरी पे, लेकिन आपको शिफ्ट कर देंगे वो ओपन मेरिट में, ठीक, कैटेगरी की आपकी रिजर्वेशन वहाँ पे नहीं मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल आपने कैटेगरी आपने आरबीए सेलेक्ट करी है लेकिन लास्ट पे आपके पास तो आरबीए है नहीं, आप बिलोंग ही नहीं करते हैं आरबीए कैटेगरी में, तो आपका फॉर्म वो रिजेक्ट नहीं कर देगी, वो आपको शिफ्ट कर देंगे ओपन मेरिट में और आपको रिजर्वेशन आरबीए की वो वहाँ पे नहीं देंगे, ठीक। इस तरह से आपको कैटेगरी वाले कैंडिडेट्स को ये मसला हो जाएगा। तो इसलिए आप अगर किसी कैटेगरी में फॉल करते हो कैटेगरी बना लीजिए, कोई इशू नहीं है।
आप जो है अंडर प्रोसेस वहाँ वहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। उसके बदले जब आपकी काउंसलिंग होगी उस टाइम अपलोड कर सकते हैं, या करेक्शन विंडो जब आप ओपन हो जाएगा उसमें आप उसको एडिट कर सकते हैं। तो ये था कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप सभी कैंडिडेट्स के लिए जो मैंने डिस्कस किया। मुझे लगता है अभी आपको जो है थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी, क्योंकि इसके बारे में यहाँ पे काफ़ी कंफ्यूजन है स्टूडेंट्स को। तो चलिए फिलहाल वीडियो को यहीं पे खत्म कर लेंगे। कोई कंफ्यूजन डाउट होगा कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।